प्यारे बच्चों, कला संकाय का एग्ज़ाम हिंदी कोर विषय का 2 बजे से आज स्टार्ट है। बहुत सारे गेस क्वेश्चन मैंने आप लोगों को पहले भी बताया है, जिसका आपको लिंक चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। वहां पर आप जाकर Hindi core model question solution oblique exam solution में जाके देख सकते हैं। चैनल पर पहली बार है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और हिंदी कोर के बच्चों तक यह वीडियो ज़रूर शेयर करें। जाते जाते इन क्वेश्चन को भी एक नज़र ज़रूर देख लेना है। तो चलिए हम लोग आज कुछ नया सीखते हैं। पहले है निम्नलिखित पद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर प्रश्न संख्या 1 से 3 के लिए सही विकल्प का चयन कीजिए। तो यहाँ है, ऋषि मुनियों साधु संतों को नमन, उन्हें मेरा अभिनंदन, जिनके तप से पूत हुए हैं भरत देश की स्वर्णिम माटी, जिनके श्रम से चली आ रही युग युग से अविरल परिपाटी। तो इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा। सीधे हम लोग क्वेश्चन पे चलते हैं। तो यहाँ से आपका पहला क्वेश्चन शुरू होता है, थोड़ा बड़ा करते हैं। ऋषि मुनि व साधु संत नमन करने योग्य है क्योंकि, तो इसका सीधे हम लोग आंसर हो जाएगा पहला, क्योंकि तप श्रम एवं संयम का आदर्श प्रस्तुत किया है। दूसरा क्वेश्चन है, दीपक के समान जलकर वा, तो जलकर वा क्या, तो जन जीवन को संवारते हैं। तीसरा क्वेश्चन है, निरंतर शब्द का समानार्थक पद्यांश से चुनिए। तो यहाँ पर इसका हो जाएगा चलते, तो सॉरी चलते नहीं हो जाएगा, अविरल हो जाएगा। दूसरा इसका आंसर नहीं होगा, इसका हो जाएगा अविरल। तो तीसरा का हो जाएगा तीसरा। फिर है, निम्नलिखित गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर प्रश्न संख्या 4 से 8 के लिए सही विकल्प का चयन कीजिए। तो इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा, इसमें पुस्तकालय के महत्व के बारे में बताया गया है। सीधे हम लोग इसका क्वेश्चन देखते हैं। पुस्तकालय की सबसे बड़ी उपयोगिता है, तो सबसे बड़ी उसकी उपयोगिता है मनुष्य का ज्ञान बढ़ाने में। पांचवा नंबर क्वेश्चन है, मनुष्य के लिए पुस्तकालय का योगदान नहीं है, तो क्या चीज़ में योगदान नहीं है, तो यहाँ हो जाएगा आपका अमानवीय बुराइयों को उभारने के रूप में। फिर है आपका, कौन से छात्र अपना अधिकांश समय पुस्तकालय में बिताते हैं, तो यहाँ हो जाएगा आपका उच्च कक्षा एवं विशिष्ट योग्यता के इच्छुक। सातवां नंबर क्वेश्चन है, पुस्तकालय शब्द पुस्तक प्लस आलय दो शब्दों के मेल से बना है, प्रयुक्त संधि का नाम है, तो प्रयुक्त संधि का नाम आपका हो जाएगा स्वर संधि। अवकाश के समय से हमारा सच्चा साथी है, तो हमारा जो सच्चा साथी है वो है पुस्तकालय का महत्व।
ये जो क्वेश्चन है अभी गद्यांश और पद्यांश वाला, ये कुछ भी रह सकता है और उसी से आपको पढ़ के नीचे दिए क्वेश्चन के आंसर को ढूंढ ढूंढ के लिखना है। लेकिन यहाँ से अभिव्यक्ति जो माध्यम से स्टार्ट है, यहाँ से जो क्वेश्चन आएगा वो इम्पोर्टेंट रहता है और इससे लड़ता भी है। तो 9वां नंबर क्वेश्चन है, एक अच्छा पत्रकार या लेखक बनने के लिए क्या ज़रूरी है? तो यहाँ हो जाएगा आपका ज़रूरी है लेखन की शैली से परिचित होना। 10वां नंबर क्वेश्चन है, विशेष रिपोर्ट के लेखन में किस पर जोर दिया जाता है? तो यहाँ जोर दिया जाता है तथ्यों की खोज और विश्लेषण पर। 11 नंबर क्वेश्चन है, समाचार पत्र समाज में क्या दायित्व निभाते हैं? तो ये आपका दायित्व निभाते हैं पाठकों को सूचना देना, जागरूक और शिक्षित बनाना और मनोरंजन करना, तीनों काम निभाते हैं, इसलिए इसका चौथा ऑप्शन हो जाएगा उपरोक्त सभी। 12 नंबर क्वेश्चन है, लोकतांत्रिक समाज में एक पहरेदार, शिक्षक और जनमत निर्माता के तौर पर कौन बहुत महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है? तो यहाँ पर जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा समाचार पत्र। तो 12 का हो जाएगा पहला। 13 नंबर क्वेश्चन है, अंशकालिक पत्रकार को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो यहाँ हो जाएगा स्टिंगलर के नाम से जाना जाता है। स्वतंत्र पत्रकार को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो वो जाना जाता है फ्रीलांसर। 14 का हो जाएगा पहला। 15 है, किस तरह के लेखन में लेखक को काफ़ी छूट होती है? तो यहाँ हो जाएगा इसका साहित्यिक रचनात्मक लेखन। 16 नंबर क्वेश्चन है, पत्रकारीय लेखन का सबसे जाना पहचाना रूप क्या है? तो सबसे जाना पहचाना रूप है समाचार लेखन। उल्टा पिरामिड शैली किस लेखन शैली के बिल्कुल विपरीत है? तो यह हो जाएगा कथा लेखन। 17 का पहला कथा लेखन। अब आपका पाठ्य पुस्तक से क्वेश्चन है, आत्म परिचय कविता के द्वारा कवि समाज को क्या देना चाहते हैं? तो कवि समाज को ज्ञान और प्रेम की अभिव्यक्ति देना चाहते हैं। 19 नंबर क्वेश्चन है, शरद ऋतु आते ही नन्हे बच्चे अपने हाथों में क्या लेकर दौड़ पड़ते हैं? तो वे पतंगे लेकर दौड़ पड़ते हैं। तीसरा हो जाएगा। 20 है, कुंवर नारायण ने कविता के आलेख कैसी रचनाएं की? तो यहाँ पर इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा चिंतापरक लेखन, कहानियाँ और सिनेमा, तीनों किया है, इसलिए इसका चौथा जो ऑप्शन है वो सही है।
गजानन माधव मुक्तिबोध की निम्न में कौन रचना है? तो उनकी रचना है आपका चांद का मुंह टेढ़ा है, काठ का सपना और सतह से उठता आदमी, तीनों है, इसलिए इसका चौथा ऑप्शन सही है। शमशेर बहादुर सिंह का जन्म किस वर्ष हुआ था? तो इनका हुआ था सन 1911 में। कौन सी अग्नि समुद्र में पाई जाने वाली अग्नि से भी अधिक तीव्र होती है? तो वो होती है आपका पेट की अग्नि। 23 का दूसरा। तुलसीदास ने संसार का सबसे बड़ा अभिश्राप किसे माना है? तो माना है आर्थिक दरिद्रता को। फिराक गोरखपुरी ने किस विश्वविद्यालय में अध्यापक का पद संभाला? तो यहाँ हो जाएगा इसका सही आंसर इलाहाबाद विश्वविद्यालय। जोशी जी निबंधकार के रूप में किस साहित्य में बेजोड़ माने जाते हैं? तो वहाँ इसका सही आंसर है गुजराती साहित्य में। फिर आपका महादेवी वर्मा का उत्तर प्रदेश में कहाँ जन्म हुआ था? तो उनका जन्म हुआ था फर्रुखाबाद में। 27 का दूसरा। 28 है, मनुष्य अपने किस मनोवृत्ति के कारण अनावश्यक खरीदारी करता है? तो यहाँ हो जाएगा आर्थिक मनोवृत्ति का प्रदर्शन। 29 है, उछलता कूदते बच्चे किस छंद की पुनरावृत्ति करते हैं? तो ये करते हैं काले मेघा पानी दे। रेणु हिंदी साहित्य में किस प्रकार के लेखक थे? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आंचलिक उपन्यासकार। चार्ली चैंपियन यानी हम सब के लेखक का क्या नाम है? तो इसका लेखक का नाम है आपका विष्णु खरे। फिर आपका सफिया का दिल्ली तक का किराया किसने दिया? तो उसका दिल्ली तक का किराया भाई ने दिया। 32 का तीसरा। 33 है, सीरीज के फूल किन का दबाव सहन कर सकते हैं? तो यहाँ 33 का जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका भौरों का। फिर 34, आदर्श समाज की क्या विशेषता है? तो आदर्श समाज की जो विशेषता है वो है गतिशीलता। फिर है सिल्वर वेडिंग कहानी के कथानायक का नाम क्या है? तो उनका कथानायक का नाम है यशोधर बाबू। 36 है, जूझ के कथानायक का क्या नाम बताया गया है? तो उनका नाम बताया गया है आपका आनंद। फिर खुदाई से प्राप्त गेहूं का रंग कैसा है? तो गेहूं का रंग जो है आपका वो है काला।
38 है, घायल सैनिकों से कौन बातचीत करता था? तो घायल सैनिकों से कौन बातचीत करता था? तो यहाँ हो जाएगा आपका हिटलर। 38 का हो जाएगा पहला हिटलर। एन फ्रैंक ने डायरी का आरंभ किस तिथि से किया? तो ये है आपका सही आंसर 8 जुलाई 1942 को। यशोधर बाबू का अपने बच्चों के प्रति कैसा व्यवहार था? तो अपने बच्चों के प्रति अलगाव भरा व्यवहार था। तो यहाँ 40 का हो जाएगा चौथा। तो बच्चों ये थे लास्ट माने आपके महत्वपूर्ण कुछ क्वेश्चन है जिसको आप जाते जाते जरूर देख लीजिएगा। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक आज्ञा दीजिए, बाय बाय।